हलो आदाब नमस्ते सस्रीय काल वेकम बाक टुमारी यूट्यूब चैनल वेहं कुझा लूत्रा और दिल से स्वागत करते हूं आपका मेरे चैनल पर दोस्तों जैसे-जैसे हमारी एज बढ़ने लगती है एजिंग के सबसे पहले निशान दिखते हैं हमारी आखों के आस्वा बहुत दोगों को हो जाती है तो किस तरीके से आप संकन आइज या अंदर धसी हुई आखों को हील कर सकते हो किस तरीके से आखों को प्लंप बना सकते हो किस तरीके से आप अंडराई डाक सिर्कल्स और पफिनस को रिड्यूस कर सकते हो यही आज मैं वीडियो में बदाने बहुत simple तरीका है daily practice करेंगे तो within seven days आपको relief मिलेगा और in fact इससे आपकी आँखों की रोशनी भी तेज होगी because हम आँखों के आसपास की muscles को strengthen करने वाले हैं जिससे आपकी eyesight भी improve होगी साथ-साथ eye wrinkles और puffy eyes या sunken eyes या droopy eyes की problem से तो छुटकारा मिलेगा ही तो करना क्या है simple सी massage करनी है जिसमें हम acupressure points को भी stimulate करेंगे साथ ही साथ muscle strengthening exercises भी करेंगे सबसे पहले आप कोई भी oil अपने हाथ में ले लिजेगा आप नारिल का तेल ले सकते हो बादाम रोगन ले सकते हो ओलिव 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 ले सकते हो या देसी घी भी ले सकते हो देसी घी में essential fatty acids होते हैं जो कि आपके आँखों के आसपास के area को बहुत अच्छे से नरिष क करते हैं मैं यहां पर ले रही हूं तीन से चार ट्रॉप्स ओलिव ऑईल इसको हम अपने हैंड्स में ही इस तरीके से रब करेंगे ताकि हल्का सा वाम हो जाए और जब यह वाम आप अपनी आँखों के आसपास लगाएंगे मसाज करेंगी तो आपकी सारी थकान दूर हो इस तरीके से आँखों के एराउंड अपलाय करेंगे उसके बाद आप सबसे पहले अपनी पाम्स को वाम करेंगे इस तरीके से और आँखों पर रखेंगे एक वैक्यूम कर क्रिये नतर रहेकों होगा और फिर आप जह्टके से आँखे इस तरीके से open up करेंगे, इससे क्या होगा, इससे आपकी sunken eyes की problem दूर होती है, आखों की रोश्री बढ़ती है, और आखों की ठकान भी दूर होती है, इस तरीके से रखेंगे, और फिर ऐसे करेंगे, यह जो warmth मिलती है, हमारी eyes को यह बहुत अच्छी है हमारी eyes के लिए, और एक touch therapy भी हो जाती है, ऐसा आप 4-5 बार करेंगे, अब बटे मसाज की तरफ, सबसे पहले हम अपने eyebrows को uplift करेंगे, क्योंकि जब आप eyebrows को uplift करेंगे, तो अपने आप, आपकी आँखें जो अंदर धस गई है, वो बाहर की तरफ आएंगी, तो इस तरीके से आप eyebrows को uplift करेंगे, एक आई पर मैं करके दिखा रहे हूँ आपको, आपको खुद पता चलेगा, कि विदिन few minutes की मसाज से ही, आपको बहुत अच्छे नतीजे मिलेंगे, आपकी eyes, आपके eyebrows, दोनों uplifted दिखेंगे, विदिन few minutes, आप चाहें तो compare कर सकते हैं बाद में, दोनों eyes में, बहुत अंतर आपको दिखेंगा, विदिन few minutes में, तो इस तरीके से आप अपनी eyebrows को पहले uplift करेंगे, टक्किन करते जाएंगे, बाहर की तरफ, यानि कि आपके scalp के अंदर, इस तरीके से last में टकिन करेंगे, अपनी eyes के नीचे वाले area को uplift, कैसे करेंगे, यहां से आप अपनी skin को उपर की तरफ, इस तरहां से push करेंगे, और फिर इस वाले हाथ की finger से अंदर टकिन करेंगे, यह देखिए, यह आपकी eyes के round, जो eye muscles हैं, उनको strengthen करेंगा, साथ ही साथ आपकी cheek uplift करेंगा, रिंकल्स, काले हेरे उनको भी दूर करेंगी, मसाज, इस तरीके से आप करेंगे, यह से लेकर के आएंगे, और फिर अंदर टकिन करेंगे, आपके scalp के पास, जहां आपकी hairline शुरू होती है, वहां पर टकिन करते जाएंगे, तो यह हो गया second step, steps बहुत आसान है, जब आप करोगे, आपको बहुत easy लगेंगे, and now coming to third step, हम eyes के बाहर, पहले हमने उपर, eyes के उपर वाले area को strengthen किया, नीचे वाले area को strengthen किया, uplift किया, अब हम यह जो eyes के बाहर वाला area है, यहां से हम uplifting करेंगे eyes की, इस तरीके से, आपको अभी difference देख रहा होगा मेरी दोनों आखो में, यह ज्यादा uplifted लग रही है मेरी, और यह eyebrows भी देखें आप, दोनों eyebrows में हलका सा फरक आगया, within two minutes, और अगर आप daily करोगे, और दोनों तरफ करोगे, तो क्या results आपको मिलेंगे, वो आप अंदाजा लगा सकते हो, तो यहां पर सैगी ने साथ दी है, तो हम फाट को दुबारा उपर की तरफ शिफ्ट करेंगे, ताकि आइस जो अंदर धस चुकी है, या रिंकल्स आज चुकी है, वो दूर हो, और साथ ही साथ आपकी चीक अपलेफ्ट हो, तो आप लेंगे यह दोनों फिंगर्स, राइट, इ कर सकता है, कभी भी कर सकते हो आप, बस आपको यह याद रखना है, कि आपको अपने फेस को, अपनी आइस के राउंड के रिया को लिप्रिकेट करना है, ओल से, या किसी क्रीम से, या से या से जो भी आप फेस पर यूज करते हो, ड्राय स्किन पर यह एक्सरसाइस आपने करनी ऐसा आप 7-8 टाइम्स करेंगे यह आपकी चीक बोन को भी अपलिफ्ट करेगा आपके आई रिंकल्स को आने से रोकेगा साथ ही साथ आपकी सेगिंग स्किन को भी फर्म बनाएगा तो यह 7-8 टाइम्स आपने स्ट्रोक करना है अब आपने एक हाथ अपना रखना आइब लाइन के अंदर आपने स्ट्रेच करना है ऐसा आपने 10-12 टाइंद करना है तो यह हो गई हमारी नसाज टेखनिक अब आपको बता देती हूं कुछ अखिप्रेशर पॉइंट फ़र्स्ट एक्प्रेशर पॉइंट है आइस के इनर कॉर्नर पर यहां पर फिफ्टीन से ट्वदी सेकंड के लिए एकक्प्रेशर पॉइंट को स्टिमिलेट करना एएक आई सोकेट के जस्ट नीचे बुकुल सेंटर में यहाँ एक इक प्रेशन पॉइंट है आपकी आइज के कॉइनर पर एक इक प्रेशन पॉइंट है आपके आइब्रो के कॉइनर पर और टैंपल पर और एक है center में third eye point कहते हैं इसको यहाँ पर, इसको clockwise और anti-clockwise भी आप इस तरीके से घुमा सकते हो, और stimulation दे सकते हो, तो यह 5 acupressure point है, can you see the difference, symmetry नहीं आ रही है अभी मेरी eyebrows में, क्योंकि यह uplift हो चुकी है, यह देखिए, daily basis पर आपने massage करनी है, अपने eyes के around area पर and sunken eyes की problem, धसी होई आँखों की problem दूर हो जाएगी और साथ ही साथ आपकी आँखों की रोशनी तेज होगी, आँखों के आसपास काले घेरे हैं या फिर wrinkles होते जा रहे हैं, तो वो भी reviews हो जाएगे, try कीज़ेगा इसको, results मेरे साथ ज जरूर जरूर शेयर कीज़ेगा, मुझे आपके comments का इंतिसार रहेगा, आज का वीडियो यहीं खतम करती हूँ, कर मिलूंगी बहुत अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना घ्यान रखिएगा, खुश रहेगा और खुशिया माटिएगा, बाबाई